गाय को हिंदू धर्म में बड़ा महत्व और बड़ा स्थान दिया जाता है। सनातन धर्म में गाय को माता भी कहा जाता है और सबसे पवित्र माना जाता है। वैसे तो देश प्रदेश में बहुत गौशालाएं और कई कई तो नंदीशालाएं भी खोली गई है, लेकिन गौशालाओं को खोलने के बाद सबसे बड़ी बात इनका सुचारू रूप से संचालन करना है। नमस्कार, मैं हूं शेख जूही और आप देख रहे हैं Thenagari News. आज बहुत से गौशाला में गायों के लिए उचित खाने पीने की व्यवस्था, गर्मी में छाया और सर्दियों में सर्दी से बचने के लिए अनियमितताएं समय समय पर देखने को मिलती हैं। गौ सेवकों के लिए बड़े गर्व की बात है कि देश प्रदेश का साधु संत समाज गाय को राष्ट्रीय माता बनाने का संकल्प कार्य कर रहा है। तो चलिए सुनाते हैं आपको कि क्या कुछ कहा फाउंडेशन के पदाधिकारियों ने।
का ग्रुप है पूरा हमारा। तो जो गायों की स्थिति है, जहाँ रोडों पे थैलियाँ कचरा खाने के लिए मजबूर है गायें, उनको भोजन नहीं मिल रहा है, चारा नहीं मिल रहा है, पानी नहीं मिल रहा है, उसी को देखते हुए हम लोगों ने एक हज़ार गोग्रास संग्रहण वाहनों का संचालन करने का हमने योजना बनाई है। इसके तहत प्रथम चरण के अंदर सौ गोग्रास संग्रहण वाहनों का संचालन किया जा रहा है, जो घर घर जाएगा, गाँव गाँव जाएगा, वहाँ से गाय की पहली रोटी, चारा, आपकी हरी सब्जी, फल वहाँ से एकत्रित करके गौशाला तक पहुँचाने का कार्य करेगा।
ये नियमित किया जाएगा।
ये लगातार रूप से चलेगा सर। इसमें सौ जिलों को टारगेट किया जा रहा है। प्रथम चरण के हम लोग सौ जिलों को ले रहे हैं, दो सौ जिलों को टोटल लिया जाएगा और कंटिन्यू डेली बेस पे गाड़ी वहाँ पहुंचेगी, जैसे अपनी निगमी गाड़ियाँ पहुँचती हैं।
हाल फिलहाल कौन कौन से जिले हैं जो टारगेट?
हाल फिलहाल जो चालू कर रहे हैं हम लोग जयपुर से हैं, जयपुर है, डूंगरपुर है, बांसवाड़ा है, उदयपुर है, चित्तौड़ है, कोटा है, नीम का थाना है, चूरू है और पाली है और इसका उज्जैन, एमपी में उज्जैन, पाँच जिले और हैं उज्जैन के, इसके एमपी के।
कलेक्शन किस तरह से करेंगे गाड़ियाँ फिर चार्ज किस माध्यम से पहुंचेगा, कहाँ पहुँचा?
कलेक्शन गाड़ी सुबह छः बजे गाड़ियाँ निकलेंगी घर घर कलेक्शन करने के लिए, वहाँ से रोटियाँ और हरी सब्जी और फल फूल एकत्रित करेंगे और संबंधित गौशालाओं तक उसको पहुँचाने का कार्य करेंगे।
गौशाला में आप।
कई दूध वाले अपने क्या है कि दिन में गाय को छोड़ देते हैं, सुबह शाम पकड़े ले आते हैं, दूध निकालते हैं, दिन भर वो घूमती है, उनके लिए भी आपने कुछ सोचा है?
जी, उनके लिए सर हम लोग बड़ी गौशाला का निर्माण करने का प्लान कर रहे हैं। चित्तौड़गढ़ में हम लोग पहली गौशाला इस साल के अंदर निर्माण कर रहे हैं, जो करीब पचास से सौ बीघा के अंदर होगी, जो गायों को एकत्रित करके वहीं कार्रवाई की जाएगी उनके लिए। उनका भरण पोषण, विश्व स्थिति, चिकित्सा की सारी सुविधाएं रहेगी वहाँ पे।
ये शहरों में रहेगा या ग्रामीण क्षेत्र में?
शहरों, ग्रामीण सभी जगह जाएगा सर, तहसील लेवल पे, मंडल लेवल पे, जिले लेवल पे, सभी जगह इसका विस्तार किया जा रहा है।
तो सुना आपने कि फाउंडेशन लगातार गोहित के लिए प्रयास करते हुए नई नई योजना के माध्यम से आगे बढ़ रहा है। इसी को लेकर ONE PE फाउंडेशन ने आज जयपुर में प्रेस वार्ता भी की। ऐसे में ONE PE फाउंडेशन के गौ प्रयास योजना गौ प्रेमियों के लिए एक आशा की किरण साबित हो रही है। इसी तरह की अन्य खबरों के लिए लगातार आप बने रहिए Thenagarimedia के साथ। नमस्कार।